आखिर क्यों शुशील मोदी लगातार नीतीश कुमार को घेर रहे हैं आखिर क्यों ये दावा ठोक रहे हैं कि ललन सिंग को हराने के लिए बीजेपी का एक ही नेता काफी है कुछ भी संगर्स नहीं करना पड़ेगा आखिर क्यों टीन का चश्मा का प्रियोग किया गया इस तरीके की शब्दों का प्रियोग आखिर क्यों यहां पर नीतीश कुमार के लिए किया गया नमस्कार आपके साथ मैं हूँ रितिक सभीता स्वागत है आपका Next 9 News Political Bite में दर्शकु बिहार की राजनीती में एक बार फिर से दूसरा खेल देखने को मिल रहा है यहाँ पर जी हाँ आप सही सुन रहे हैं शुसील मोर्दी ने जमकर नीती शकुमार को घेरा और यह कह दिया कि उनकी आखों पर टीन का चश्मा लगा है पहले आप सुनिये कि किस तरीके से हमलावार हैं और ललन सींग का भी जिक्र करते हुए यहाँ पर चुनावी रणनीती को बता देते हैं हुए और से जर्दर होती है दोनों की सरकारां में मंत्री के नाते काम किया ऐसे गरी 47 पराने में तरस्री विशाद वाइए हर सरकार के माने मुंति सीद्धिन का मताव सिक्रमा जी नित्रों पार्णों थे लखी सराय में सिर्यामित साहा जगा पाशन था वर्षा के बावुद हजारों के सिख्वा में लोग मौनुद थे उनके भाशन के बाद चाहिए के लोग इतने वॉक्षा गए कि अमिट साह के बारे में पूर्ट पठान जान देए किसे ने कहा कि अगर हिम्मत है तो अमिट साहा मुंगेर से चला रोड़कर देखना है अरे भी मेरे माघवंद्र के बित्रों हो अमिट साहा को क्या जूंता मुंगेर आने की लखिस राय का एक छोटा सा कायर करता दलन सिंग्ध को हारानी के लिए प्रयाप है उसके लिए किसी अमिट साहथ वाले की जूंगे मैंने बित्रों का रहा है कि कोई काम नहीं हुआ है दलन बाव और जंदा दिनुकि मेरे नेतागन ये मुकामा सिमल्या खगडिया जो फोर्ड लेंड बन रही है ये क्या केंद्र की बहुत रही है यहार में आठ नए मेडिकल पॉलेजिस की इस अनलजल योजना का जिकर कर रहे हैं आपको बता दे की नलजल योजना में केंद्री करों में विहार को जो एक लाग करोन मिलेगा इस वाद और जो अमदान की राशी आती है वी तायर पे पैसा आता है वो साच पर संट से ज़्यादा खश्च होता है इस गुमान में में कि नलजल योजना के मिस्टेट फंड से बन रही है इसमें भी भार सथकार का बड़ा यूदान है और जदियों के मित्रों आपको दिखाई नहीं पड़ता है बगल में बरॉनी में आख हजार क्रोड की लागत से खाब का का खाना बनकर त्यार हो गया निदीजिए के तीन क और ये वो नरेंद्र मोदी है जो छोटा काम करना भी जानता है और बड़ा काम करना भी जानता है अगर नरेंद्र मोदी जारा करोड गरिवों के घर में शोचाले बनाना जानते हैं तो अमेरिकी संसथ को भी संबोधित करना जानते हैं अगर नरेंद्र मोदी तीन करोड गरिवों का खर बनाना जानते हैं तो नया संसर्थ भावन का धाकन करना जानते हैं यह हैं नरेंद्र मोदी अगर अगर 48 करोड गरिवों का जंदन खाता करवाना जानते हैं तो राम मंदे का निर्मान करना जानते हैं मैंने मित्रों अगर नरंद्र मोदी महलाई को निंद्ध करना जानते हैं तो असी करोड गरिवों को मुफ्त में पाच्तों अनास देना जाना है यह हैं में पर नरंद्र मोदी की ताकazzi प्रयाद हो कुम्ष का मेंना दगा तो वहां जो सीफाई कर्मचारी थे जो डलिज समाब सहोने वारे थे पुद्ध सबाद के सफाइक अंचानियों का अगर पावब होना नरेंदर मोदी जानते हैं तो सजिकल स्ट्राइब का 40 का बतला 400 से भी देना जानते हैं यह है ताकत नरेंदर मोदी की ना तो नरेंदर मोदी ने इलान कर दिया कि कौमन सिर्फोड आएगा हमारे विरोधी घपड़ाये हैं मैं जाना चाहता हूं जंता दर्यू के रोगों से राज़त के रोगों से आपको क्या परशानी है और मैं यहां के करक्ताव को से पूछ रचाहूंगा अगर हिंदू लड़की की शादी कुम्र 18 साल है और मुस्लिम लड़की की 16 साल है तो तो क्या लड़का लड़की की एक उमर होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए और अगर होनी चाहिए तो यही कोमन सिर्फोड है अगर हिंदू पती एक शाधी करेगा तो मुस्रीम पती क्या शाधी क्यों करेगा अगर एक पती का अगर कानुन मनता है तो क्या यह गुना है कोई गलत है तो एक पती का कानुन एक पती का कानुन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए यही तो कॉमन सीविल कोड है नित्रुक त तलाग का क्या समान कानू नहीं होना चाहिए? कोई तीन तलाग देगर किसी और को घर से निकाल देगा? क्या हिंदु मुसल्मान फुरों के लिए तलाग का समान कानू नहीं होना चाहिए? और तलाग के बाद क्या लड़की को बुजारा बता नहीं मिलना चाहिए? अगर मुस कि कोई गुना है तो बच्चों की कसकरनी का दिकार हो संपत्ति में ब्रावरी का दिकार हो अगर हिंदु मुसलवां सी किसाई सबुक पर एक कानून बंता है इसी में किसी को परशाणी कुण नहीं करेंगे और से कान खोड़ कर सुनी ये मेरे दिदल के नितागन आजनक कर इस कि ये से देश में समय लागिक संवितार आएगी कोई टाक इसको हो परिðा जेफ़ é को अधर मुधी भवपान हमेला कर दिया मोखे मितरों दरेंद्र मुधी देश की विए बैब कर ये और अप किसके रिए कम करते ए परिवार के लिए क्या करते है देशं कर सो यहान भूह है प्रखन है है जो 21 साल से भिना चुप कि लिए 21 साल से लगाता दिन राथ प्रकूंब करें ए और यह ईपन गांडी जो हर दो माईने पर शुटिया मैंने की विदेश जाना करता है, एक नरेंद्र मोधी है, जिन्होंमें विदेशों में भारत का मान समान बढ़ाने का कम किया, और उसी योग पॉमस ज्यससे लोग है, जो विदेशों में जाकर पाख वर्चिंग पर संदोरों से मिलते हैं, कि घारण के मंस से तो नीचे गिराने का किया है तो शेवरे मित्रों के बियहार के जंद कर ना करकाइब और चाहए वोप हरे सारे कभी आपको पंट साथ वाली सब्सकार चाहिए चब्छेशे माहिए वा झायए आपको स्थोनों कि सब्सक्राइब भी करने वाली सबकार चाहिए यह आपको सब करने वाली सबकर चाहिए आपको चार शादी तीर तला हिजाद लब जिहाद धर्ण बरिवर्तन निकाह अलावा इसका सब्सक्राइब करने वाली सब्सक्राइब चाहिए कौमर सिर्पोर्ण वाली सब्सक्राइब बित्रो अगले साथ इसी समय रग्मक देश तेंदर चिलाव होंगे एक और मेलम रोगोदी होंगे और दुस्वें और अगांधी और उनकी साथ पीज़ दरोक अग्रपंदन होगा अग्याद विनोग तामेनी को प्रदान मंतरी बनने के सब्सक्राइब तो सुना अपने इस वीडियो को सुनने के बाद आपको पता लग्या होगा कि किस तरीकी से यहाँ पर सुशील मोदी हमला बर है एक तरफ नीती शकुमार प्रदान मंतरी बनने के सपना देख रहे हैं तो दूसरी तरफ बिपक्ष पूरी तरीके से बिहार की राजनीती पर सवाल खड़े कर रही है यानि कि बीजेपी सरकार ये चाहती है कि यहाँ पर जो बिपक्षी एकता का सूत्र खेला जा रहा है ज लेकिन जो बात यहाँ पर कही गई नीती शकुमार के लिए ललन सींग के लिए क्या आप इससे सहमत अगर सहमत है तो कॉमेंट वाक्स में आप जरूर बताए आज के लिए सिर्ब इतना ही देखते रहे है नेक्श नाइन न्यूज पॉलिटिकल बाइट